हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप सभी लोगों का मंडे की data analysis वीडियो में। दोस्तों आइए शुरू करते हैं data analysis और जानते हैं कि बाजार में कैसे डेटा निकल के आए हैं, किस हिसाब से हमें काम करके चलना होगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल दोस्तों हम लोग समरी के ऊपर फोकस करेंगे। यहाँ पे देखिए जो क्लाइंट है इंडेक्स फ्यूचर में लॉन्ग किया है, कॉल पे लॉन्ग है, इंडेक्स पुट पे सेलिंग है, स्टॉक फ्यूचर पे लॉन्ग है। FII की बात करेंगे तो फ्यूचर इन्होंने भी लॉन्ग किए, कॉल खरीदे, पुट भी खरीदा, साथ में स्टॉक फ्यूचर सेल किया। प्रो की बात करेंगे तो फ्यूचर पे सेलिंग की है, कॉल पे सेलिंग है, इंडेक्स पुट पे जो है लॉन्ग है और स्टॉक फ्यूचर पे सेलिंग है। Then after DI की बात करेंगे तो फ्यूचर लॉन्ग किया, स्टॉक फ्यूचर जो है सेल किया। तो मोटा मोटी जो हमारे प्रो हैं उन्होंने कुछ प्रॉफिट बुकिंग की है। FII तो सेम अपनी उसी डायरेक्शन में पोजीशन बना रहे हैं, स्टॉक स्पेस भी कुछ प्रॉफिट बुकिंग की है। Then after client की बात करेंगे तो उन्होंने और बुलिश की पोजीशन ऐड की है। अब हम लोग दोस्तों चलते हैं उस डेटा पे जहाँ से हमें एग्जैक्टली बाज़ार का जो है बड़ा क्लू मिलता है और वहाँ पे हमें आइडिया लगते हैं कि बाज़ार में डेटा कैसे निकल के आए हैं, सो that हम बाज़ार को सही से एनालाइज कर सकें। उसके पहले दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि जो हमारा नेक्स्ट वेबिनार था जो कि आज से स्टार्ट हो रहा था, उसको हम लोगों ने एक वीक के लिए पोस्टपोन किया है फॉर मल्टीपल रीजन, और वो 14 दिसंबर से जो है प्लान है। तो जिनको भी इशू हो रहा था और जो ज्वाइन करना चाहते हैं इस बैच को ज़रूर ज्वाइन कर लें, because अगला जो वेबिनार होगा वो थोड़ा डिले होगा, थोड़ा गैप होगा, क्योंकि नॉर्मली हम लोग हर महीने बैच देते हैं, लेकिन इस बार 2-2.5 महीने का गैप लेने के बाद ही वेबिनार की जो है अनाउंसमेंट करेंगे या उसके बाद ही प्लान करेंगे। तो अपनी जो सीट है उसकी बुकिंग ज़रूर करें जो भी लोग रिसेंटली जुड़ने के लिए सोच रहे हैं। अब आइए हम लोग दोस्तों चलते हैं मेन डेटा पे, जहाँ पे हम सबसे पहले देखते हैं इंडेक्स फ्यूचर का डेटा। अब यहाँ पे देखिए क्लाइंट के पास 1 लाख के करीब लॉन्ग है। FII की बात करेंगे तो 39,000 की सेलिंग है इनके पास और प्रो के पास 60,000 के सेल है। इंडेक्स कॉल की बात करें तो क्लाइंट के पास 190 शॉर्ट सेल है, FII के पास 294 लॉन्ग है, प्रो के पास 1 लाख के जो है शॉर्ट पोजीशन है। इंडेक्स पुट की बात करेंगे तो क्लाइंट के पास 553 की सेलिंग है, FII के पास 557 पुट का लॉन्ग है और प्रो के पास 267 का पुट शॉर्ट है। इन स्टॉक फ्यूचर की बात करेंगे तो क्लाइंट के पास 21 लाख है लॉन्ग, DI के पास 37 लाख के लॉन्ग है, FII के पास 11 लाख के लॉन्ग, प्रो के पास 367 के लॉन्ग है। तो मोटा मोटी डेटा में बहुत ज़्यादा बदलाव तो नहीं दिख रहा है, लेकिन कुछ तो ऐसा है जो कि चेंज के कगार पे आना चाहिए और हम उसको देखते हैं कि बेसिकली वो क्या चेंज के कगार पे जो है आ रहा है। तो आइए हम सबसे पहले इस डेटा को जो है डिकोड करते हैं, then after हम लोग आगे जो है टेक्निकल लेवल को एनालाइज करेंगे और वहाँ से हमें काफ़ी चीज़ें क्लियर होती हुई नज़र आएगी। तो फर्स्ट ऑफ ऑल दोस्तों हम लोग यहाँ पे बात करेंगे क्लाइंट के डेटा की। तो क्लाइंट के पास देखिए यहाँ पे 1 लाख के करीब जो है यहाँ पे लॉन्ग पोजीशन है। Then after इनके पास 190 के जो है यहाँ पे कॉल जो है सेल पोजीशन में है और 553 जो है यहाँ पे पुट जो है सेल है। तो टोटल इनके पास जो M2M position हो जाएगी वो हो जाएगी दोस्तों 4,69,000 के लॉन्ग पोजीशन। अब हम बात करेंगे दोस्तों FII के डेटा की। तो FII के पास 39,000 जो है यहाँ पे सेल पोजीशन है इंडेक्स फ्यूचर, साथ में 294 जो है यहाँ पे कॉल लॉन्ग है और 557 जो है यहाँ पे पुट जो है लॉन्ग है। तो टोटल इनका जो M2M बनेगा वो बनेगा दोस्तों 303 का शॉर्ट सेल। कंटिन्यू इनके जो M2M position है ना वो सेल में ही आ रहे हैं। अब हम बात करेंगे दोस्तों प्रो के डेटा की। तो प्रो के पास देखिए 60,000 जो है सेल है और 1 लाख जो है यहाँ पे इनके पास कॉल भी सेल है। सामने से 267 जो है यहाँ पे पुट सेल है सॉरी, तो M2M हो जाएगा इनका 102 लॉन्ग, यानी कि 1,02,000 इनके पास जो है लॉन्ग पोजीशन है, 1,02,000 के लॉन्ग है। देखिए यहाँ पे हमें प्रो का जो डेटा है वो लॉन्ग की तरफ ही आया, लेकिन चेंज यहाँ पे क्या हुआ है, तो पोजीशन यहाँ पे क्या हो गई है, डाउन हो गई है, यानी कि जो क्वांटिटी थी पोजीशन की वो यहाँ पे डाउन हुई है। Then after FII की डेटा में क्या चेंज है, तो जो सेल की क्वांटिटी थी वो ऑलमोस्ट थोड़ी सी प्लस माइनस हुई है। और अगर हम बात करें क्लाइंट के डेटा की, तो क्लाइंट के डेटा के जो लॉन्ग है ना वो यहाँ पे इंक्रीज हुए हैं, यानी कि अपसाइड गए हैं, ठीक है, यानी कि नए डेटा यहाँ पे ऐड होते हुए नज़र आए हैं, थोड़े बहुत, ज़्यादा नहीं, थोड़े बहुत। तो क्या इससे कोई फ़र्क पड़ेगा? फ़र्क पड़ेगा, बट डायरेक्शन के लिए नहीं पड़ेगा। यहाँ पे बाज़ार में कंसोलिडेशन हमें देखने को मिल सकता है, थोड़ा सा ऊपर थोड़ा सा नीचे, एक शार्प अप एक शार्प डाउन, जैसे कि आप लोगों ने प्रीवियसली 2 दिन से देखा है। तो अभी बाज़ार किसी भी साइड में एक अच्छी डायरेक्शन लेने से पहले थोड़ा यहाँ पे समय दे सकता है। अब डायरेक्शन की कंफर्मेशन हमें कैसे मिलेगी? बहुत ही सिंपल सा एक उसका आंसर है। हर दिन की क्लोजिंग के लो को आप मार्क करके चलो। अगर सपोज कीजिए कि मंडे जो है फ्राइडे की क्लोजिंग टूटती है और then after Tuesday की जो ओपनिंग है वो मंडे की क्लोजिंग के नीचे हो रही है, उसके नीचे जो है यहाँ पे सस्टेन होने लग रहा है, तब हम यहाँ से वीकनेस के साइड देख सकते हैं। अदरवाइज़ अगर इसमें से कोई भी सिनेरियो फेल होता है तो सिंपली लॉन्ग साइड रहना है। यानी कि कहने का मतलब ये है एक लाइन में कि बैक टू बैक 2 दिन, ठीक है, 2 दिन मार्केट जो है जाके लोस पे क्लोज होना चाहिए, तब जाके सेलिंग या डाउन मूव की कंफर्मेशन आती है, अदरवाइज नहीं आएगी। ये सबसे बड़ी पहचान होगी, ठीक है। तो हम लोग आगे बढ़ते हैं। nifty का जो रेजिस्टेंस होगा 24,855 का होगा, सपोर्ट दोस्तों 24,550 का होगा। अब हमें nifty में क्या करना है, तो nifty में देखिए बड़ा ही सिंपल रूल हमें फॉलो करना है। जैसे कि मैंने आप लोगों को आगे के 2 दिन के पिक्चर दिखाए हैं कि बाज़ार कंसोलिडेट कर सकता है। यहाँ पे भी देखिए क्या हुआ, बाज़ार ने पूरा कंसोलिडेट किया, एक बड़ी मूव इधर से आई, इधर से आई, उसके बाद एक बड़ी मूव इधर आई, खैर ये तो न्यूज़ पे थी। उसके बाद ऊपर जाके बाज़ार यहाँ बीच में एक सस्टेनेबल मूव नहीं ले रहा है और नीचे बिल्कुल दोनों साइड जो है खींचातानी चल रही है। तो अब ये जैसे ही 24,800 के ऊपर होल्ड होना शुरू करेगा, ठीक है, होल्ड होना, तब जाके आपको स्ट्रेंथ दिखाई देगी। अदरवाइज जब भी इस जोन में आएगा तो आपको एक बार प्रॉफिट बुकिंग दिखाई देगी, क्योंकि मल्टीपल पोजीशन ट्रैप है। और जब भी 24,500 के जोन में आएगा तो आपको यहाँ से बाउंस दिखाएगा। और ये जो प्रक्रिया है वो 2 बार 3 बार रिपीट हो सकती है। तो आपका जो प्लान है वो सिंपल होना चाहिए कि 500 के पास मिलेगा तो बाई करेंगे, 800 के पास मिलेगा सस्टेन नहीं करेगा तो सेल करेंगे, ठीक है। 840 नहीं, 800, 820, 810, बस। ये काफ़ी सिंपल प्लान है nifty का। अब हम bank nifty की बात करें तो bank nifty का रेजिस्टेंस 54,010 का, सपोर्ट दोस्तों 53,275 का है। तो आप देखिए इसमें हम बात करते हैं bank nifty में, एक हम यहाँ से अगर ट्रेंड लाइन लेते हैं यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे तो ये देखेंगे तो जिस ट्रेंड लाइन से ये सपोर्ट ली है उसी ट्रेंड लाइन के करीब मूव कर रही है। धीरे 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 इसका स्ट्रक्चर जो है नीचे की तरफ आ रहा है। तो ये जैसे ही यहाँ पे 53,400 होल्ड करना शुरू करेगी तो ये 53,000 एक बार के लिए दिखा सकती है। तो उसके लिए हम यहाँ पे सेल कर सकते हैं, लेकिन ये काइंड ऑफ रिवर्सल नहीं होगा, ठीक है। ये नहीं सोचना है कि ये काइंड ऑफ जो है रिवर्सल हो गया, नहीं। ये जो डिप मिलेगा ना वो बाई के लिए पहले ट्राई करना है, यानी कि जब तक bank nifty 53,000 के आसपास तक होल्ड कर रही है, कोई भी यहाँ पे जो है टेंशन नहीं है, ठीक है। टेंशन कब आएगी? जब ये 53,000 के नीचे क्लोज करना जो है शुरू करेगी, ठीक है, अदरवाइज नो। तो ये चीज़ आपको ध्यान देनी है। देखिए यहाँ पे क्या हुआ, बाजार यहाँ से रैली किया, एक छोटा सा यहाँ पे सस्टेन मूव आया, फिर यहाँ पे हर अपने इस लो को बचाते गया बाजार, फिर एक मूव दिया, यहाँ पे सडन एक न्यूज आ गई, बाजार ने गिरावट दिखाई, फिर पुल बैक आया, फिर यहाँ पे आरबीआई की मीट थी, इसकी वजह से ये ऊपर नीचे मूव हुई। लेकिन इस सारी प्रक्रिया में देखोगे तो ऊपर के हाई थोड़े शिफ्ट हुए हैं, ठीक है। तो अगर जैसे बाजार को ऊपर निकलना है तो 53,500 के जोन को यहाँ पे होल्ड करना शुरू करना पड़ेगा, 53,600 को क्रॉस करना शुरू करना पड़ेगा, तभी जाके हमें स्ट्रेंथ दिखाई देगी। क्योंकि 54,000 एक बड़ा ही प्रॉफिट बुकिंग एरिया है और एक हमारे लिए रेजिस्टेंस भी जो कि हम वेट कर रहे हैं, इसलिए ये जोन इतनी थोड़ी मुश्किल में हो सकता है। तो सिंपल सा है कि 53,600 पे एक लाइन मार्क करके रखिए, इसके ऊपर अगर होल्ड कर रहा है तो व्यू अपना सेल का मत रखिए। और 53,000 के नीचे तक तो थोड़ी वीकनेस दिखाई देगी अगर टूटने लगेगा तो, और अदर अगर 53,500 को भी नहीं क्रॉस कर रहा है तो वहाँ से हमें नीचे के डाउन मूव दिखाई दे सकते हैं। दोनों ही कंडीशन में 50-50 पॉइंट के सेल से इसको देख सकते हैं सेलिंग के लिए। अब हम बात करेंगे दोस्तों फाइनेंस nifty का। तो फाइनेंस nifty का देखिए रेजिस्टेंस यहाँ पे 24,950 का है, सपोर्ट दोस्तों 24,456 का है। मुझे लग रहा है इसमें एक डिजिट ज़्यादा लगा हुआ है तो इसको हम डिलीट किए दे रहे हैं ताकि कोई कन्फ्यूजन ना हो। 24,456 का ही इसका सपोर्ट है। अब हम इसको करते हैं स्मॉल टाइम फ्रेम में स्विच, तो देखते हैं कि लाइक सिमिलर जैसे bank nifty ने स्ट्रक्चर दिया है वैसे ही ये भी जो स्ट्रक्चर दे रही है सेम वैसे ही रैली यहाँ से यहाँ रिटेस्ट, then after एक नीचे की तरफ थ्रो बैक, then after एक बड़ा मोमेंट मीट पे, then after high थोड़े से शिफ्ट होते हुए। तो इसका जो लेवल निकल के आ रहा है 24,750 का। ये लेवल अगर यहाँ से ये क्रॉस करना शुरू करे तो हमारा जो बायस है वो पॉजिटिव हो जाएगा, और अगर ये 24,700 के नीचे ही मेंटेन हो तो यहाँ पे जो बायस है वो निगेटिव होगा। बड़ा जो सपोर्ट है 24,450 पे है और बड़ा जो रेजिस्टेंस है वो 24,900 के आसपास है। तो ये इसके बड़े और छोटे लेवल हैं जिसको हम अपने हिसाब से देख के प्लानिंग जो है कर सकते हैं। अब हम चलते हैं दोस्तों स्टॉक स्पेसिफिक। दो स्टॉक मैंने फाइंड आउट किए हैं जो कि काफ़ी अच्छे दिख रहे हैं। एक्सिस बैंक शायद किसी ने लाइव सेशन में क्वेरी भी किया था, ये पूरा अपना जो भी इधर से कंसल्टेशन किया था इसको ब्रेक कर रहा है, काफ़ी अच्छी कैंडल है। तो अगर ये 1190 के ऊपर होल्ड करना शुरू करेगा तो एक स्विंग मूव हमें मिल सकती है। इसके बाद हम लोग बात करें एक स्टॉक जो कि है ल्यूपिन। ल्यूपिन पे अगर देखेंगे तो ये स्लोपिंग चैनल का इसने जो है ब्रेक किया है यहाँ पे। और सबसे बड़ी बात क्या है कि दो जो नीचे से बड़ी कैंडल आई थी उसको छोड़ के सारी छोटी छोटी कैंडल है, यानी कि एक यहाँ पे बिग कैंडल बनने के जो है चांसेस दिख रहे हैं। तो ये बनेगा कि नहीं ये हमें कैच करना है। अगर हमें प्राइस में मोमेंट दिखाई देता है नेक्स्ट डे कभी भी जब ट्रेड हम कर रहे हों तो ल्यूपिन को लिया जा सकता है। अब हम बात करते हैं दोस्तों ऑप्शन चैन की। तो nifty का डेटा थोड़ा सा वीक हुआ है प्रीवियसली से, ठीक, प्रीवियस से थोड़ा सा वीक हुआ है। यहाँ पे 54 लाख के जो है कॉल सेलर है एंड 48 लाख के जो है यहाँ पे पुट सेलर है। अब अगर हम लोग इनसाइड में आके देखें तो यहाँ पे देखिए जो 24,700 है, यहाँ पे काफ़ी अच्छे खासे राइटर अभी आए हैं जो कि 2,26,000 के हैं। साथ में अगर पुट राइटर देखेंगे तो ये यहाँ पे कम है, यानी कि 24,700 ऑन रिस्क। और अगर इसके नीचे हम सस्टेन होते हैं तो 24,500 की तरफ एक बार मूव कर सकते हैं। लेकिन अगर हम रिबाउंड करके 24,700 को क्लोज कर ले जाते हैं ऊपर की तरफ तो 25,000 ऑन the way हमें दिखाई देगा। ये जो CRR cut हुआ है इसके बाद एक न्यूज आ रही है कि फरवरी में बाज़ार जो है एक रेट कट का फ़ायदा ले सकता है, या फरवरी में जो RBI governor है एक रेट कट दे सकते हैं। तो बाज़ार को अगर ये भनक लग गई तो बाज़ार फरवरी वाला जो मूव है या फरवरी वाला जो रेट कट है ना वो अभी से डिस्काउंट करना शुरू कर देगा। तो इस पर भी हमें फोकस करके चलना होगा। अब हम लोग बात करें दोस्तों bank nifty की। देखिए bank nifty का डेटा अगर हम लोग देखें यहाँ पे तो 18 लाख के कॉल सेलर हैं एंड 1970 के पुट सेलर हैं। तो डेटा थोड़ा सा ही सही लेकिन हल्का सा जो है पॉजिटिव साइड है, बट प्रीवियस से कमज़ोर हुआ है डेटा। ठीक है, थोड़ा सा बुल्स की जो कह सकते हैं कि यहाँ पे पावर दिखी है थोड़ी सी कमज़ोर दिखी है। 53,500 पे 66,000 के सेलर हैं और 53,500 पे 66,000 के सेलर हैं कॉल साइड से भी, और एग्जैक्टली आप इसी लेवल पे क्लोज हुए हैं। ये तीनों चीज़ें एक साथ मैच हो रही है, कॉल की OI, put की OI और क्लोजिंग। तो बस सिंपल सा लेवल है कि अगर हम 53,500 के नीचे हैं तो हमारा व्यू सेल का, अगर हम 53,600 को सस्टेन कर ले रहे हैं तो हमारा व्यू बाई का। दोनों ही केस में स्टॉप लॉस आसपास होने चाहिए ताकि रिस्क बड़ी ना हो और उस हिसाब से हम इसको एंजॉय कर सकते। ये हमारा व्यू है दोस्तों मंडे के लिए। उम्मीद करूंगा कि इस एनालिसिस से आपको हेल्प होता हुआ नजर आएगा। पहली बार आए थे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और साथ में टेलीग्राम को ज्वाइन कीजिए @NiftyView search करके, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, और लाइव अपडेट का फ़ायदा उठाइए। साथ में अगर सीखना हो तो दिसंबर बैच को जरूर ज्वाइन कीजिए, जो कि फ़िलहाल हमने एक हफ्ते के लिए पोस्टपोन किया हुआ है। Thank you so much for watching दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में।